हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे एंड अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं एक study plan कि लास्ट के कुछ मंथ्स में एक study plan क्या होना चाहिए। ये study plan है what should be the study plan for the last few months. ये study plan मैंने खुद अपने टाइम पर फॉलो किया था। आप यकीन नहीं मानोगे, इस टाइम टेबल को फॉलो करते हुए मैंने कई एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई किए थे, जैसे University of Delhi, University of Hyderabad, IIT JAM, Pondicherry University, Banaras Hindu University, ये सारे एंट्रेंस एग्जाम मैंने क्वालिफाई किए थे। अगर आप भी इस टाइम टेबल को या study plan को फॉलो करते हो तो definitely you will qualified entrance exam and you will get a good rank. तो आप भी एक अच्छी रैंक और कई सारे एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। तो देखिए study plan क्या है। ये study plan है, ये क्या कहता है कि सात बजे आपको वेकअप उठ जाना है एंड फ्रेशन अप हो जाना है। सात बजे आपको ठीक सात बजे क्या हो जाना है, उठ जाना है और फ्रेशन अप हो जाना है। और साढ़े सात बजे आप मेडिटेशन करने के लिए बैठ जाइए, क्योंकि मेडिटेशन इसलिए जरूरी है, ये आपकी कंसंट्रेशन पावर को इंक्रीज करता है कि आप कुछ भी काम करो उसमें आपका कंसंट्रेशन रहेगा, आपका उसमें मन लगेगा, इसलिए मेडिटेशन जरूरी है। And make study plan of the day, और पूरे दिन का study plan बनाइए कि मेरे को इस टाइम ये पढ़ना है और उस टाइम ये पढ़ना है और इस टाइम मेरे को ये चीज करनी है, ताकि आपको क्लियर रहे कि मेरे को पूरे दिन क्या करना है। आप इससे क्या होगा, भटकोगे नहीं कि कभी किसी ने आपको बोल दिया तो भाई आप चले गए उधर, तो ऐसा नहीं होगा। आपको फोकस रहना होगा अपने गोल की तरफ। तो ठीक साढ़े आठ बजे आप अपना ब्रेकफास्ट कर लीजिए। तो इसमें लगभग मैं मान के चलता हूं आपको एक घंटे का समय लग जाएगा। कुछ मेडिटेशन करा आपने कुछ समय, और आपको ये study plan बनाने के लिए पूरे दिन का आपको लगभग एक घंटे लग गया मेडिटेशन और study plan में। और साढ़े आठ बजे आप अपना ब्रेकफास्ट कर लीजिए। इसके लिए मैं सोचता हूं कि लगभग आधे घंटे मान के चलते हैं कि आपने ब्रेकफास्ट करा, थोड़ा बहुत रेस्ट भी कर लिया, और ठीक नौ बजे आप पढ़ने बैठ जाइए। नौ से बारह ये आपका स्लॉट वन होगा ऑफ स्टडीज। तो क्या होगा, स्लॉट वन ऑफ स्टडीज। तो ये स्लॉट बनाइए आप तीन घंटे का, नौ से बारह। इसमें एक ऐसा टॉपिक उठाइए जो लगभग कवर हो जाए, यानी कवर होना चाहिए टॉपिक। तो ये आपका फर्स्ट स्लॉट हो गया। फिर बारह से डेढ़ बजे तक आप पीवाईक्यूज का एनालिसिस करिए। क्यों? क्योंकि अगर आप तीन घंटे पढ़ने के बाद दोबारा एक नया टॉपिक उठाते हो तो इतनी कंसिस्टेंसी नहीं रहेगी, यानी कि आपका मन नहीं लगेगा इतना पढ़ने में। तो इसलिए आप बेस्ट है कि पीवाईक्यूज का एनालिसिस करिए कि किस टॉपिक से किस टाइप के क्वेश्चन आ रखे हैं, यानी कि किस टाइप किस टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं। ये आप एनालिसिस कर लोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हाँ इस टॉपिक से इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं, इतने मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं और इससे इतने आ रहे हैं। तो इससे क्या होगा, आपको क्लियर होगा कि मेरे को किस टॉपिक के लिए ज्यादा समय देना है, राइट। इसलिए पीवाईक्यूज का एनालिसिस जरूरी है। फिर डेढ़ बजे से लेकर टू पीएम तक आपका आधे घंटे के लिए लंच टाइम।
आधे घंटे में अपने आराम से लंच करिए। फिर दो बजे से तीन बजे के लिए ये आपका रेस्ट टाइम होगा। लंच करने के बाद पढ़ना नहीं है आपको, एक घंटे रेस्ट करना है। इसमें चाहे आप पावर नैप ले सकते हो या फिर आप इसमें आराम से शांति से कुछ म्यूजिक सुन सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, राइट। एक घंटे के लिए आपको यहां पर अल्टीमेटली क्या करना है, अपने माइंड को रेस्ट देना है, राइट। अपने माइंड को क्या करना है, रेस्ट देना है। ये जरूरी है ताकि आप आगे वाला जो study plan है उसको फॉलो कर सके। तो एक घंटे रेस्ट करने के बाद तीन बजे आप पढ़ने बैठ जाइए। तीन से लेकर पांच तक इसको आप स्लॉट टू बनाइए स्टडीज का। तो ये क्या होगा आपका स्लॉट टू ऑफ स्टडीज, जो कि लगभग टू आवर्स का होगा। इसमें आप एक नया टॉपिक उठाइए, इस स्लॉट में आप एक नया टॉपिक उठाइए, क्योंकि आप रेस्ट कर चुके हैं तो अब आपका माइंड नया टॉपिक पढ़ोगे तो उसको पढ़ने में आपका मन भी लगेगा और आपको समझ भी आएगा, इसलिए नया टॉपिक उठाना है स्लॉट नंबर टू में। फिर पांच से आठ, ये दो घंटे पढ़ने के बाद पांच से आठ आपका एक और स्लॉट होगा, इसको हम बोलते हैं रिवीजन ऑफ टॉपिक्स, यानी कि रिवीजन स्लॉट भी बोलते हैं इसको। तो इसमें आपको क्या करना है, रिवीजन ऑफ टॉपिक करना है, यानी कि टॉपिक्स का रिवीजन करना है जो आपने पढ़ लिया है, यानी कि आपने जो प्रीवियस वीक में पढ़ा या फिर कल पढ़ा उसको आज रिवाइज करना जरूरी है। तो इस स्लॉट में आप उसको रिवाइज करोगे पांच से आठ में। फिर उसके बाद आठ से नौ, इस टाइम में आपका ये क्या है, ये डिनर टाइम है। आठ से नौ के बीच में आप आराम से अपना डिनर करिए और फिर नौ से ग्यारह एक और स्लॉट बनेगा आपका स्टडी का, इसको हम बोलते हैं स्लॉट थ्री ऑफ स्टडीज। ये क्या आपका स्लॉट थ्री ऑफ स्टडीज, ये भी लगभग टू आवर्स का रहेगा। इसमें देखो आपको कौन से टॉपिक उठाने चाहिए, इसमें आपको ऐसे टॉपिक होने चाहिए जो अप्लाइड हो, यानी कि न्यूमेरिकल हो। अगर आप मैथ्स स्टूडेंट्स हो तो आपको इस स्लॉट्स में पीवाईक्यू सॉल्व करने चाहिए, टॉपिक के पीवाईक्यूज की किस तरीके के पीवाईक्यूज आपके एंट्रेंस एग्जाम में आए हुए हैं। अगर आप अदर सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स हो तो आपको इस स्लॉट में एक ऐसे टॉपिक्स उठाने चाहिए जो न्यूमेरिकल हो, जिसमें कैलकुलेशन हो, क्योंकि रात में आपका माइंड इतना एक्टिव नहीं रहता दिन भर इतनी स्टडी करने के बाद, तो आपको क्या है उस अपने माइंड को एक्टिव करवाना होगा। तो वो कैसे होगा, जब आप न्यूमेरिकल टाइप टॉपिक्स उठाओगे तो ऑटोमेटिकली आपका माइंड क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, राइट। तो इसमें आपको न्यूमेरिकल टाइप्स टॉपिक्स उठाने हैं। और 11 से 12, देखो इतना सारा पढ़ने के बाद आखिर में आपको फिर से कुछ ऐसा चाहिए ताकि आपका माइंड फ्रेश हो सके। तो इस 11 से 12 के बीच में ये आपका अगेन क्या होगा, एक तरीके से छोटा सा रेस्ट टाइम कह लो या लेजर टाइम कह लो, फेसबुक एंड सोशल मीडिया, यानी कि आप इसमें एक घंटे में फेसबुक चला सकते हो, इंस्टाग्राम चला सकते हो एंड सोशल मीडिया पर आप एक्टिव रह सकते हो सिर्फ एक घंटे के लिए। ये नहीं कि आप अगर सोशल मीडिया चलाते रहेंगे तो दो बज गए पता नहीं चला, ऐसा नहीं होना चाहिए। फोकस रहना है आपको कि मेरे को एक घंटे ही चलाना है और ठीक बारह बजे आपको स्लीप टाइम होगा। ठीक बारह बजे क्या होगा आपका स्लीप टाइम, यानी कि ठीक बारह बजे आपको फोन स्विच ऑफ करके सो जाना है।
राइट। तो ये एक घंटे आपको सोशल मीडिया चलाना क्यों है? ये इसलिए चलाना है ताकि आपका माइंड शांत रहे और आपका बाहरी दुनिया से रूबरू हो सको, आप बाहरी दुनिया से रूबरू हो सको, आपको पता रहे कि बाहरी दुनिया में भी क्या चल रहा है, तो इसलिए ये जरूरी है। और बारह बजे आपको सो जाना है। तो ये था आपका study plan सात से लेकर बारह बजे तक, राइट। तो इसमें देखो जो चीज है, थ्री टॉपिक्स आए थे आपके थ्री आवर्स, राइट। एक स्लॉट था थ्री आवर्स का, एक स्लॉट था टू आवर्स का और एक स्लॉट था थ्री आवर्स जिसको हम बोल रहे थे रिवीजन स्लॉट। तो इसमें एक स्लॉट हुआ थ्री आवर्स का, इसमें आपको करना क्या है, लगभग बिग टॉपिक्स उठाने हैं। ये नहीं कि आप छोटा टॉपिक उठाया एक घंटे में खत्म हो गया, बाकी दो घंटे आप मजे कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको थ्री आवर्स स्लॉट में बिग टॉपिक उठाने हैं जो थ्री आवर्स में कंप्लीट हो जाएं, और आपको एम बनाना है कि मेरे को थ्री आवर्स में ये कंप्लीट करना है। तो फोकस यानी कि कंसंट्रेशन के साथ आपको पढ़ाई करनी है। तो थ्री आवर्स में क्या उठाओगे आप, बिग टॉपिक उठाओगे, और टू आवर्स में मीडियम टाइप के टॉपिक उठाओगे जो मीडियम है, राइट, जिसको आपको लगता है कि टू आवर्स में कंप्लीट हो सकता है, तो टू आवर्स में मीडियम टॉपिक्स। और थ्री आवर्स जो है आपका रिवीजन स्लॉट, उसमें आपको रिवीजन करना है प्रीवियसली स्टडीड टॉपिक्स। तो जो आपने पढ़ चुके हो उसका अगेन आपको रिवीजन करना है इस थ्री आवर्स रिवीजन स्लॉट में। एंड जो कुछ चीजें हैं आपको माइंड में रखनी है वो चीजें हैं, फर्स्ट कि the study plan is suggestive. जो ये study plan मैंने आपको बताया एक सजेस्टिव है, इसको आप अपनी जरूरत के हिसाब से चेंज कर सकते हो, राइट। तो ये माइंड में रखना है, इसको आप अपनी जरूरत के हिसाब से चेंज कर सकते हो। सेकंड थिंग्स है कि each topics in every subject has to be revised two times before you sit for exam. यानी कि हर एक टॉपिक को कम से कम दो बार आपको रिवाइज कर लेना है, कम से कम दो बार रिवाइज कर लेना है एग्जाम में बैठने से पहले, क्योंकि रिवीजन आप करोगे और दो बार आपका रिवाइज हो जाएगा सिलेबस, तो आपके माइंड में हर एक टॉपिक का कंसेप्ट क्लियर रहेगा कि इस टॉपिक का कंसेप्ट ये है और इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन आते हैं। तो अब भी चांस होगा कि जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो कि ये इस टॉपिक का क्वेश्चन है और इसमें इस ये वाला कंसेप्ट लग रहा है। थर्ड पॉइंट है make your own time table, choose topics that will take three hours और टू आवर्स स्लॉट। तो आपको अपना खुद का टाइम टेबल बनाना है, राइट। आपको क्या बनाना है, अपना खुद का टाइम टेबल बनाना है और आपको खुद को चूज करना होगा कि मैं थ्री आवर्स स्लॉट में क्या रखूं और टू आवर्स स्लॉट में कौन से टॉपिक रखूं। And second last things, what is studied in a week must be revised in the very next week in the three hours revision slot, else you will forget. तो जो भी आपने प्रीवियस वीक में जो भी टॉपिक आपने पढ़ा उसको इस वीक में रिवाइज करना होगा। क्यों रिवाइज करना है? ताकि आप उसे भूल ना जाओ, कि आप उससे उससे भूलो उससे पहले आपको उसे रिवीजन कर लेना है। देखो अगर आप किसी टॉपिक को फर्स्ट टाइम रिवीजन करते हो किसी टॉपिक का, तो क्या होगा, अगर मान चलो आपने कोई टॉपिक पढ़ा और आपको उसे पढ़ने में तीन घंटे लगे, अगर आप उसका फर्स्ट टाइम रिवीजन करते हो तो लगभग दो घंटे में आप उसका रिवीजन कर सकते हो। अगर सेकंड टाइम आप उसका फिर से रिवीजन करते हो तो आपको एक घंटा लगेगा। आपकी जो टाइम ड्यूरेशन थी उस टॉपिक को कवर करने की वो डिक्रीज होती चली जाएगी। तो इसलिए रिवीजन जरूरी है और जितना ज़्यादा आप रिवीजन कर पाओ उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आपके माइंड में वो कंसेप्ट एकदम फिट हो जाएगा या क्या हो सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाएगा और वो टॉपिक का कंसेप्ट आपके टिप्स पे रहेगा। और लास्ट थिंग्स जो कि एक मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, क्या? Healthy diet. आपको एक हेल्थी डाइट लेनी है, क्योंकि अगर आपका शरीर अच्छा रहेगा तभी तो आप पढ़ पाओगे, अगर आप बीमार पड़ गए तो आपकी स्टडी भी नहीं होगी। तो इसलिए आपको हेल्थी डाइट लेना जरूरी है, हेल्थी डाइट जरूर लेनी है। अगर आप स्वस्थ रहोगे तो आप पढ़ पाओगे, सब कुछ आपकी स्वस्थ है जो है, तो हेल्थी डाइट इंपॉर्टेंट। उसके बाद seven hours of sleep is very important. तो सात घंटे की नींद लेना बहुत जरूरी है। अगर आप देखो हम स्टूडेंट्स हैं तो हमको लगभग छह घंटे की नींद काफी है, लेकिन छह घंटे की लेनी है, क्योंकि एक जो स्लीप होती है, जो नींद होती है, अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लोगे तो आप बीमार पड़ जाओगे, राइट। आपका माइंड थका थका रहेगा, आपकी आंखें थकी थकी रहेंगी, इसलिए आपको कम से कम छह घंटे की नींद लेना जरूरी है। तो मैं आपसे कहूंगा कि सात घंटे की नींद जरूर लो, राइट। एक साइंस के अकॉर्डिंग आठ घंटे की नींद है, लेकिन इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि सात घंटे की नींद कम से कम लो, जरूरी है आपकी हेल्थ के लिए। ओके, अब बात करते हैं कि आप इस टाइम टेबल को फॉलो कर सकते हैं या नहीं कर सकते। देखिए, जब मैं इस टाइम टेबल को फॉलो कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो। जब भी आप उठो और सो तो आपको अपने आप से कहना है कि आप इसको कर सकते हो, कि I can do it, I can do it, तो आप इसे कर पाओगे, क्योंकि ये आपको एक मोटिवेशन देगा। जब भी आप इसके को अपने आप से कहोगे कि you can do it, तो ये आपके अंदर एक मोटिवेशन क्रिएट करेगा और आपको इस टाइम टेबल को फॉलो करने के लिए एक मोटिवेशन मिलेगा। तो मैं जब इसको फॉलो कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो और मुझे विश्वास है कि you can do it. All the best.